मेरी मम्मी ने बनाया है साड़ी के लिए से प्लांटर आप लोग जरूर देखना है तो वीडियो को पूरी बाच करिएगा चलिए शुरू करते हैं हलो फ्रेंड विल्कम टियमके गार्डन तो आप सब कैसे अच्छे होंगे ठीक होंगे स्वस्ता होंगे बोलने मुझे अभी गलते हो जात्मा करिया पर्च को धने करके लिए तो फ्रेंड आज में बनाने वाली हूं कुछ फ्लांटर और यूट्यूब में अभी कोई भी बना आने वाली हूं तो आप लोग वीडियो बने रहे गर देखिए का जरूर मैं कैसे क्या करती हूं आदेखें यह लेस कितनी संदर लग रही है यह मेरी मम्मी की साड़ी के तो साड़ी फट गई थी तो मैं वहां से यह निकार के ले आई हूं क्योंकि मैं है यहां पर साड़ी लेने हैं इस तरह से गमले लेना है कोई भी गमले हो आपके पास तो यह गमले हैं तो इनको साप करके हरम प्रेंट करते हैं ठीक है तो इसी तरह से हमें गमले लेना है फ्रेंड और फिर बाद में आप लोगों को दिखाती हूं कैसे क्या करना है बने रहेगा वीडियो में तो फ्रेंड आप लोगों को ऐसी साड़ी की पुरानी जो लेस है उसको ले लेना है देख सकते हैं यह मेरी दो साड़ी की लेस है और इस तरह से आप लोगों के एक लेना है गंबला जो आपके पास नर्शी पॉर्ट हो या और कोई पॉर्ट हो तो उसमें आप असानी से लिबन दुटे कम और बाइब यह तो नहीं यह को नहीं बन रहा तो ये देखिए को ज़से यहां भड़ सर्क टेयर जा आप लोग lagi कर marked देक है तो आपको इतना संधर पूरेए ने इसको लगाया है यह जो फवार न भी कोels ये जो लेस को उसके उपर चिपकाते जाना है इस तरह से एक सुन्दर गजब का प्लांटर आप लोगों का बनके रेडी हो जाएगा खुब सुन्दर प्लांट लगाने के लिए ठीक है तो आप लोगों के पास अगर ऐसी पुरानी लेस पड़ी है कबार में पड़ी है या और कहीं फेंक रहे हैं आप या और कहीं आपको सुन्दर सी लेस दिख रही है या आपकी खुद की साड़ी की ही निकल गई है या आपकी मम्मी की कुछ किसी की भी हो तो आपके घर में तो आप लोग उसको बिल्कुल भी मत थेकेगा ये मेरा पहला आइडिया है अभी किसी ने साड़ी का लेस का कोई कुछ नहीं बनाया यूटूम में गमले के लिए तो आप लोग ये मेरा वीडियो को जरूर देखिएगा और बहुत जदा वाइरल कर दीजिएगा और आप लोग भी ऐसे बना लीजिएगा ताकि सब लोग अपनी साड़ी की लेस फैकते ना तो बिल्कुल भी न फैके इसी तरह से प्लांटर बना ले सुंदर सुंदर सुंद लेती ऐसा लग रहा था कि बेकार है निकल चुकी है इसको फेक देते हैं लेकिन जब इसमें लग गया तो देखिए यह जो कांच के इसमें सीसे लगें कितने खूबसूरत लग रहे हैं आप लोगों को अच्छी लग रहे हैं कि नहीं तो इस तरह से पूरे में कबर कर देन है ठीक मैं फ्रेंड ममी मेरा कि इस तरह से आप लोगों को कर देना है अब फाइनली लुक आप लोगों को मैं दिखाने वाली हूं कि फाइनली मेरे प्लांटर बन चुके हैं आप लोग बने देखिए गा जरूर मैंने कैसे किया किया अब देख सकते हैं और जो लेट कबार में पड़ी हुई थी मैंने उसका इतना संदर जूच किया हुए देख लीजे आप फेवी कुईब की मदब से मैंने इस तरह से लेप को चारों तरफ से चिपका दिया है और इसको इसमें लगा दिया है तो कैसे लग रही है यहां से यह निकल गई थी यह जो मोतिया है यहां से इसको भी यहां पर चिपकाना चाहिए तो कैसे लग रहा है मेरे प्लांटर है ना कुद कितने खुबसूरत बनके रेडी हो गया है अच्छे लग रहा है ना क्यूट क् और देखते हैं इनमें से लगांगी क्या तो मैं मिट्टी डाल के फिर आप लोगों को लगा के दिखाती हूं इस तरह से पहले हम कोई भी प्लांट जब लगाते हैं तो इस तरह से हमें कुछ ने कुछ नीचे डाल देना चाहिए जो भी हो पर आप तूटे टाटे ये पत्थ निए जैसे ही पानी डालो तो मिट्टी भी साथ में निकल जाती है तो हमें इस बात का जरूर धियां रखना है कि इन में से कुछ ने कुछ डाल देना है मिट्टी ना ज्यादा बहे ऐसे देखे जैसे मैं लगा रहीं इस तरह से तो फ्रेंड मैं लगा के आप लोगों को फिर दिखाती हूँ प्लांट लगा करके और फिर फाइनल लूक आप लोगों को दिखाती हूँ क्या लगाऊंगी इसमें से कुछ न कुछ लगा दूंगी ठीक है सकते हैं फ्रेंड मैंने प्लांट लगा के रेडी कर दिया है इसमें मैंने लगा दिया इस नायक के बेबी निकले हुए थे तो उसको कबाड में मत ठेकना और इस तरह से आप भी अपने प्लांटर सुन्दर बना सकते देखें ऐसे ब्लैक डिकम सुन्दर लग रहे थे ना अब ये साड़ी को मैंने इस तरह से लेस लगा दिया तो कितने खूबसूरत गजब के लग रहे हैं ना साड़ी का डवल धवाका तो बताइए आप लोगों को मेरे प्लांटर कैसे लगे और देख लीज़े मेरे गार्डन में कितना सारा कबाड पर है कल से सफाई कर रही हूं अभी तक सफाई नहीं हो पाई है और आठ दिन दस दिन में निकली है वही पंदरा दिन के बाद धोप निकली थी कल थोड़ी थोड़ी निकली आज तो लगी हूं काम करने में और बहुत ज्यादा वर्के मेरे गार्डन में पूरा बिखरा पड़ा है तो थोड़ी से सेट करने में लगी हूं और सफाई भी करने और थोड़ी सी सजाना वजाना है तो इसलिए फ्रेंड मैंने कल दिमाग में आइडिया आया कि चलो मैं ये मेरी साड़ी के लेस पुरानी पड़ी वी तो क्या करूं पहले तो मन किया फेक दू किसी काम के नहीं है फिर दिमाग में आइडिया आया कि चलो इसको ऐसे यूज कर लेते हैं तो बस एक साड़ी के पूरी लेस में देखे पूरा ल तो कमेंट बताएएगा और मेरी वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करेगा और वीडियो पूरी देखा करिए पूरी वाज किया करिए और एक दूसरे का सपोर्ट के बगार कोई आगे वहने वाला नहीं है तो प्लीज मेरा भी सपोर्ट करें मैं आप लोगों को सपो के दो फरेंड मेरी ममी बहुत मेनद करती हुए जो लाइक करिए एओ और लॉपत मेना तैंड़ लाइक करिए य हां भाइ-वाई वाई-भाई